नमस्कार साथियों, इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। एंड आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC MTS exam के लिए qualification यानी कि योग्यता और एज लिमिट के बारे में। एग्जाम और सिलेक्शन प्रोसेस भी बताएंगे, इसलिए वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। आइए सबसे पहले बात करते हैं कि qualification क्या चाहिए। Qualification की बात करें तो आपने कम से कम टेंथ यानी कम से कम दसवीं कक्षा पास की है, then आप अप्लाई कर सकते हैं। आपने टेंथ के बाद इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ किया है या फिर नहीं किया है, उसके बाद आपने ग्रेजुएशन भी कर लिया है, लेकिन जो एज लिमिट होती है अगर आप उसके अंतर्गत आते हैं तब भी अप्लाई कर सकते हैं। मतलब कि कम से कम आपको टेंथ पास होना ज़रूरी है। टेंथ आपने किसी भी सब्जेक्ट से पास किया है आप अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी बोर्ड से पास किया है वो मान्यता प्राप्त हो आप अप्लाई कर पाएंगे। आपने यूपी बोर्ड या फिर उत्तराखंड बोर्ड या फिर बिहार बोर्ड या फिर किसी अदर स्टेट बोर्ड से पास किया है, सीबीएसई से पास किया या फिर किसी सेंट्रल बोर्ड से आपने पास किया, आप अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। वो रिकॉग्नाइज्ड यानी मान्यता प्राप्त होना चाहिए। ठीक है, टेंथ में कितने परसेंट मार्क्स होने ज़रूरी है, ये भी सवाल होता है स्टूडेंट्स का। तो टेंथ में आपके कम से कम पासिंग मार्क्स मतलब कि पास होने के लिए जितने ज़रूरी हैं उतने होने ज़रूरी हैं। वैसे आपके चालीस परसेंट, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, निन्यानवे, ठीक है, जितने भी मार्क्स हैं आप अप्लाई कर सकते हैं। कम से कम पास होना ज़रूरी, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। एज लिमिट की बात कर लेते हैं तो SSC MTS exam के द्वारा जो पोस्ट मिलते हैं उनमें से जो कुछ पोस्ट होते हैं उनके लिए एज लिमिट होती है अठारह से पच्चीस वर्ष यानी कि eighteen to twenty five years. And कुछ पोस्ट होते हैं उनके लिए एज लिमिट होती है अठारह से सत्ताईस वर्ष यानी कि eighteen to twenty seven years. ठीक है, तो आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करें उसके लिए जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी होता है उसमें लिखा होता है कि इस पोस्ट के लिए इतनी एज लिमिट है और इस पोस्ट के लिए इतनी एज लिमिट है, तो आप पढ़ सकते हैं। मतलब कि अठारह से पच्चीस वर्ष और अठारह से सत्ताईस वर्ष ये एज लिमिट होती है। और जो ओबीसी कैटेगरी कैंडिडेट्स होते हैं उनको तीन साल यानी कि थ्री इयर्स की ऊपरी आयु सीमा यानी कि जो अपर एज लिमिट होती है उसमें छूट भी मिलती है। S C S T category candidates को पाँच साल यानी कि फाइव ईयर्स की एज में रिलैक्सेशन मिलती है, यानी कि ऊपरी आयु सीमा में छूट मिलती है। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस और एग्जाम के बारे में। बात करें सिलेक्शन प्रोसेस की तो सबसे पहले आपको कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम यानी कि सीबीटी देना होता है। कंप्यूटर पर आपका एग्जाम होता है, उस एग्जाम को क्लियर करने के बाद आपको डिस्क्रिप्टिव पेपर लिखना होता है, यानी कि लिखने वाला पेपर होता है उसको क्लियर करना होता है। और ये जो लिखने वाला पेपर होता है इसको क्वालिफाई करना ज़रूरी है, मतलब कि इसमें कम से कम आपको क्वालिफाइंग मार्क्स लाने होते हैं। उसके बाद आपका पीईटी और पीएसटी यानी कि फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होता है। एंड उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, फिर आपका सिलेक्शन। ठीक है, तो ये प्रोसेस होता है। I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। फिर भी कोई कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हम आपको रिप्लाई करने का प्रयास करेंगे। और ये वीडियो जानकारी उन दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा जो कि जानकारी प्राप्त करने में रुचि रखते हैं, जो कि एग्जाम के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। एंड अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबाइए, जिससे आपको ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलते रहें। कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं right info club dot in. ठीक है, करियर कोर्स एग्जाम से संबंधित अगर आपको जानकारी चाहिए तो उस टॉपिक का नाम लिखिए और साथ में राइट इन्फो क्लब लिखिए, आर्टिकल आ जाएंगे।